कहा है काहा है मम्मी अभी चाहे निकाल रही हम लोग का और हम नहीं पीएंगा मतलब अब टाइम आप देख सकते हैं कितना हो रहा है ग्यारा बच के चालीस मिनट होने वाले हैं और गाई बाहर बहुत जारें ठंडी पड़ रही है हम लोग सब कोई नहां के आगा है मम्मी हम नहां लिया है और दिखाते है चलिए बहार आईगी दिखाते हैं अभी तक धूप नहीं निकला बस वहां देखे को सूरज दिख रहा है बतलब अच्छे सभी नहीं लिख रहा है हम लग सब नहां भी लिया सोज़े कि बैठाएंगा धूप में लेकिन धूपी नहीं था तो को हो रहा है गाइस मतलब उतना साफ नहीं दिख रहा सूरज भी अभी तक नहीं निकला और टाइम भी हो गया ग्यार चालिस फिर भी चलिए रूम में ही रहेंगे थोड़े दिर बात जाएंगे बाहर गाईस तो वीडियो में बने रही है वीडियो के लाइक करें तब सेनेमेटिक साट देखिये लेकिन तुम लोग कभी तक चल रहा है क्या कर रहे हो इसका सीक टूड़िया यह लोग देखे जुगाल अलगा है कितना अच्छा और इसका सीक जॉइंट कर रहे है टेपिंग मारवार के ऑप्रेशन कर दिये तुम तो इसका यार और यह देखा इसका भी कभी नीए खत्म होगा तुमारा भी खिचड़ी कभी नीए खत्म होगा न अ शब करके दिखाए है आपको नहीं दिख़ा होगा लुकि और जूंकरते आ केमरे में तू नहीं दिख रहा है इस बहुत दूर है गाइस वैसे भी वह और शिर्फ यह दो बंदे उड़ा रहा है यह तो इसका उप्रेशन तक कर दिया अब ट्रेंड हो यह नहीं उड़ेने वाला इसमें क्या क्या लग गया है फिक दो इसको फाड़ के हाँ अब अच्छ अब ही मम्मी आलो का ट्रिया सब क्या बनायों दाल भात और भुंजिया अब यह तो बहुत धंडी भी लग रहा है इसलिए हम तो पूरा स्वेट्वाटर पाइन के मुझा जुटा हम नातलब पूरा है अब तक दो इस नहीं कर दो है प्यादा आपको समय की रेकर चाहना सब्जी और अशार और शावल जल्दी जल्दी लेके भागो लो इसको पकड़ो इसको यही पर रख्या है जाजी है जो गाइस बाहर बारी सोनी है बहुत तेज अच्छी सी बारी सोनेने की फिर से ठंदा पड़ जाएगा कहा है कौन था जाड़ू अच्छा वहाँ पर पूरा वारी सोने लगा फिर से यह देखिए अब तरफ गिला गिला हो गया कहां पीए वाला पापा को जूता भी ले चलो जाड़ू ले आए चलो है कि अगर्णित फिर से खराब हो गया लेकिन मजा आ रहा है बारी सो रहा है तो अब फिर से ठंडी बढ़ेगी अब बाहर तो निकलना नहीं है क्योंकि बारी सोने लगा तो गया आपके तरह भी बारी सो रहा है क्या कमेंट बोक्स में जिरू बताइए तो है गाइस अभी है तो गया और भी निकल गया भी अवह अब रहा है और चट पर अब आपको भी इसी बाने थोड़ा मौसम में दिखा देंगे तो अब कमेंट बॉक्स में जरू बताइए कि आपके तरह बारी सो आया नहीं गए जरू कमेंट जरू करना तो हमारे तरफ तो हमेशा बारी सो और मौसम भी इसी वजह से थोड़ा थंदा थंदा लग रहा है तो गाइस इसलिए रूम में ही रहते हैं हम लोग और ज्यादा बाहर की व्लॉग नहीं दिखा पारें अभी धिरे धिरे गाइस लेकिन बाहर भी जाएंगे जब थोड़ी ठंडी खतम हो जा रेवलिंग भी ला रहे उसको पागल रहने दो ना एक पनी डाल दिया तो पागल एक डम जल तो रहा है ना इतना अच्छा से आग तो गई साम के च्छा बजने वाले आगाईस और लोग यहां पर मतलब आग जला चुके हैं यह पेड़ी के नीचे आप देखिए और पेड़ी के नीचे हैं क् थोड़ा थो रही हैं तो इसलिए पेड़ी के नीचे जला दिया हैं क्योंकि मतलब बारीस भी ना पड़े और ठंडी भी थंडी से भी थोड़ा बज जाए तो गाइस कब से मतलब मोबाइल चला रहे थे चटपे थे तो अब साम हो गया वैसे तो थंडी लगने लगी वैसे बिर यहां बारई सो रही है तो इसलिए पनलिकों भगान के लिए यहां बच्छों के साथ बैट के है उन्लों का गुरूब जॉइन कर लिआ और आए यह हां छी बजे दिक हार होगे हैं हाँ च्छे बजे रहा है और जुले पर बैटके यह अराम से प्रॉपर ली आग ताप रहे हैं तो चलिए गाइस थोड़ा आग ताप के आप से मिलते हैं फिर रूम में तो गाइस अभी हम लोग चाय पीने जा रहा है यहां पर चाय आ गया है जली ले क्या गई है और बाहर तो गाइस पानी बरसा इस साथ ज़िया रात वने वाला है तो बाहर जाना अपना मतलब ठीक नहीं है तो इसलिए ठंडी भी आ इसलिए बाहर अपने जाना थो रहे हैं तो रूम में रहे हैं और सभी लोग तो सो गयाँ गई सिर्क हम और अंजली अभी जगे हैं अभी वैसे टाइम गाई सो रहा है 11 बज रहा है रात के और बापा जल्दी सो जाते हैं क्योंकि उनको सुभा चार बज़ी उटके जाना पड़ता है तो मम्मी भी उनको भी सुभा सुभा उटके उनके लिए नास्ता बनाना रहता है तो वैसे सभी सो गए हैं बस हम अंजली जैगे हुए है तो गाई आज का व्ल